Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video I made for Leo. Singh राशि के लिए आप लोग क्या मैसेज साल भर के लिए क्या है, लेट्स सी Angels क्या मैसेज करते हैं आप लोग के लिए, कैसा रहेगा साल भर आपका। मैं अपने Angels से, डिवाइन एनर्जी से पूछना चाहूँगी। सिंह राशि के लिए यहाँ पे थोड़ा सा हेल्थ का, थोड़ा सा आया है, फर्स्ट card आपका हेल्थ का आया है, तो मुझे लगता है थोड़ा सा ख्याल रखिए अपने तबीयत का। बैड हेल्थ का card आया है एक्चुअली, मुझे लगता है कि आपको अभी से सतर्क हो जाना चाहिए, लापरवाही मत करिएगा अपनी हेल्थ को लेकर स्पेशली, क्योंकि यहाँ पे आया है कि ज़रूरत पड़ सकती है आपको दवाइयों की। अच्छे बढ़िया एक्सरसाइज, डाइट पूरा अच्छे ठीक से रखिए, एक्सरसाइज योगा करिए बेस्ट है, प्राणायाम करिए, और आ, मतलब जो भी आपके हेल्थ के जो भी डॉक्टर हैं उनसे कंसर्न में रहिए, या हेल्दी डाइट्स होती हैं बहुत सारी, उस पर थोड़ा सा वर्कआउट करिए। अच्छा रहेगा कि अभी से ही इम्यूनिटी बढ़ा के रखेंगे तो अच्छा रहेगा। या गिलोय आंवला ले सकते हैं, या कोई जो भी आपका आयुर्वेदिक अगर आप लेते हैं तो भी एलोपैथिक या डॉक्टर या जो भी आपके कंसल्ट आपके हो, तो जहाँ से आपको लगता है कि आपका इलाज अच्छा हो जाएगा, तो अभी से ही उसके लिए तैयारी कर लीजिए। और आपको एक्सपेक्टेशंस बहुत रहेंगे साल भर कि मुझे एक्सपेक्ट करना, जैसे होता है ना उम्मीद लगा के बैठना बहुत ज़्यादा, किसी चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन दिख रहा है, या तो आपकी पर्सनल life से है या फिर आपके मुझे ज़्यादातर दिख रहा है कि कोई वर्क प्लेस से प्रोफेशनली इसमें दिख रहा है कि आपको कहीं ना कहीं ज़िंदगी में न्याय नहीं मिल रहा है, वो न्याय आपको मिलेगा। आपको एक्सपेक्टेशंस बहुत हैं इस चीज़ को लेकर के कि मेरे ज़िंदगी के साथ न्याय नहीं हो रहा, लेकिन अगले साल न्याय होगा। अगर आपने अच्छा कर्मा किया है तो अच्छे एटीट्यूड के साथ अगर आप रह रहे हैं थे अभी तक, मान के चलिए अगला साल आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और शनि की जो, अगर आप शनि का उपाय कर लेते हैं, हर शनिवार को शनिदेव के मंदिर अगर मिल जाए, उनकी आँखों मत देखिएगा, बस दिया कड़वे तेल का दिया है, मस्टर्ड ऑयल जो होता है ना, उसका दिया आप उनके पास जला के आ जाइए। और ओम शं शनिश्चराय नमः, ये मंत्र बीज मंत्र है, इसको 11 बार या 21 बार या 51 टाइम्स बोल लीजिए। उससे क्या होगा कि आपकी चीज़ें इम्प्रूव होंगी, क्योंकि यहाँ पे शनि का card आया है आप लोग का, न्याय होगा आपके साथ अगर आप अच्छी राह पे हैं, अगर आपने मतलब जो भी आपने कर्मा किया है वो आपको मिलेगा साल भर के लिए। इसमें आपका नेक्स्ट इससे मैसेज आ रहा है, आपको शान शौकत बहुत पसंद है। इसमें अगर आप वाकई में अगर न्यायप्रिय हैं और किसी के साथ गलत कभी नहीं किया, तो आपके साथ यूनिवर्स पूरा न्याय करेगी और आपको एक अच्छी लग्जरियस life मिलने के योग बन रहे हैं। मतलब समझ लीजिए कि अगर आपका मन कर रहा है कहीं घर लेने का, या घर में कुछ इम्प्रूव करने का, या फर्नीचर्स चेंज करने का, या फिर गाड़ी कुछ चेंज करने के लिए आपका मन कर रहा है। मतलब एक होता है ना कि मेरे कपड़े भी अच्छे होने चाहिए, I should look good, ये इसमें लग्जरियस चीज़, भौतिक चीज़ जो है वो आपको अट्रैक्ट करेगी। लोग इसी वजह से आपको देखेंगे, एक अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी आपकी उभर के आएगी। आपको मेहनत करने को एंजल्स कह रहे हैं, मेहनत करने से कहीं पे भी चूकेगा नहीं। जैसे होता है ना कि आराम से बैठने वाला साल नहीं है ये। जितना अच्छा मेहनत करेंगे और सही जगह पे मेहनत अगर करते हैं, सही जगह पे, सही टाइम पे, तो आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। और आपको कहीं ना कहीं आपकी जो जो भी आप प्रोफेशनली जो भी वर्कआउट कर रहे हैं, वहाँ से आपको पैसा भी इंक्रीमेंट होने की पॉसिबिलिटी दिख रही है। या तो आप नौकरी छोड़ के हो सकता है कि दूसरी जगह आप अच्छी नौकरी के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं, ये भी इसकी पॉसिबिलिटी आ रही है। कहीं ना कहीं अच्छे लोगों से आपकी मुलाकात होगी, उनसे मिलना जुलना काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो और उसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में भी प्रॉस्पेरिटी आएगी, संपन्नता रहेगी, लोगों का साथ मिलेगा, धन की प्राप्ति होगी। मेहनत करने के बाद अगर आप सच्चे उस पे हैं तो इसमें ये मैसेज है आपका यहाँ पे। Let's next see what are the other messages. Luck बहुत अच्छा है। अगेन आपका यहाँ पे यही चीज़ आ रही है कि पर्सनैलिटी वाइज आपका काफ़ी अट्रैक्शन रहेगा, मतलब आप अट्रैक्ट करेंगे और लोग को, आकर्षण बहुत बढ़ रहेगा और एक अच्छी किस्मत दिख रही है। बहुत अच्छा एक समय है आप लोग के लिए, साल में किस्मत खुल रही है, कहीं ना कहीं किस्मत के दरवाजे खुलेंगे। ये संपन्नता को अगेन एंजल्स मैसेज कर रहे हैं, संपन्नता, प्रॉस्पेरिटी, पैसा कहीं से भी, या प्रॉपर्टी की अगर कोई डीलिंग चल रही है तो वहाँ सफलता मिलेगी। और आपका एक यंगनेस रहेगी, जैसे होता है ना कि कार्य करने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, कैपेसिटी बहुत अच्छी रहेगी, एक अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी रहेगी आपकी। और आपको कहीं कहीं लगा कि हाँ, लगेगा कि हाँ मैं ये काम कर सकता है, कर सकती हूँ, मेरे मेरे पास यंगनेस है, एक अच्छी पर्सनैलिटी आपकी दिख रही है। कोई इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन कहीं से आपको मिल रही है या कोई देना चाह रहा है तो उस पर गौर ज़रूर करिएगा कि कौन जना क्या मैसेज छोड़ना चाह रहा है आपको, क्या इन्फॉर्मेशन कहीं से कुछ मिल रहा है, क्या इन्फॉर्मेशन कहीं से, या कोई इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जानकारी है जो कि जानना ज़रूरी है, तो उस पर थोड़ा सा देखिएगा कि कहाँ से है, उसको नज़रअंदाज मत करिएगा। कोई इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी जो कि बहुत ज़रूरी है, या खबर मिल सकती है, न्यूज़ हो सकती है, कुछ भी, ये ये किसी भी फॉर्म में हो सकती है।
कोई जना मैसेज करना चाह रहा हो आपको तो उसको एक बार सुन ज़रूर लीजिएगा क्या वो मैसेज करना चाह रहा है। बाकी आपकी मर्ज़ी, जो भी आप फैसला लेना चाहें। और अगर आप नया घर खरीदने की सोच रहे हैं या अपार्टमेंट में शिफ्ट होने की सोच रहे हैं, अपार्टमेंट खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, ये अच्छा समय है। या घर में ही कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क या सही अच्छा कुछ कराना चाह रहे हैं तो बिल्कुल सही समय है। फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका अच्छा समय बीतेगा, परिवार वालों के साथ अच्छा समय और उनका साथ मिलेगा। मैंने प्रोफेशनली प्रोफेशनली मैंने बताया कि किसी अच्छे इन्फॉर्मेशन या न्यूज़ आपको मिलेगी। प्रोफेशनली भी अच्छा है, पर्सनल वाइज भी यहाँ दिख रहा है कि फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका अच्छा यहाँ पे समय है। बहादुर होके एंजल्स मैसेज कर रहे हैं आपको, बहादुर होके अगर आप चलेंगे तो दुश्मनों से लड़ पाएंगे। यहाँ ये मैसेज आ रहा है। दुश्मन भी हैं, साल भर में आपको कोई एक एनिमी का card आया है जो पीछे पीछे से चुप चुप के से देखता रहेगा क्या कर रहे हैं आप, क्या नहीं कर रहे हैं, अच्छा ये कर रहे हैं, उससे अपनी इन्फॉर्मेशन मत शेयर करेगा। बस पहचानिए वो कौन है, चौकन्ने रहिएगा। केवल बहादुर होने से और सेल्फ डिटर्मिन्ड होने से ही आप जीत पाएंगे। ये एंजल्स मैसेज कर रहे हैं। करेज, हिम्मत जितनी होगी उतना ही आप टैकल कर पाएंगे सिचुएशन को और उस व्यक्ति से भी। ये नहीं कि थक हार के बैठ गए। बाकी मैंने कई लोगों को देखा है कि वो थक हार जाते हैं और डर से जाते हैं कि अरे अब ये बोल देगा या बोल देगी इधर उधर, कुछ कुछ नहीं होगा। आप हिम्मत बना के चलिए और देखिएगा कि वो कुछ कर भी नहीं पाएगा, लोग उसे सुनेंगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि आपकी पॉजिटिव एनर्जी है, बस इसलिए। Let's see other motivational क्या मैसेजेस हैं एंजल्स की तरफ से साल भर के लिए आप लोग के लिए 2024 में। आपके अंदर एक दैवीय शक्ति है। अगर आप खुद एक फीमेल हैं तो एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि अगर आप खुद एक फीमेल हैं तो एक अच्छा समय है आप लोग के लिए। एक दैवीय शक्ति है आपके अंदर, उसको कहीं ना कहीं बढ़ाने, उसको उसको और बढ़ाइए मेडिटेशन के थ्रू। या देवी की किसी की पूजा आप करते हैं, इष्ट देवी कोई आपकी, उसकी पूजा करिए अच्छे से देवी माता की, उससे पॉजिटिव एनर्जी लीजिए। या कोई ऐसी कोई महिला है आपके life में, अगर आप एक मेल हैं और कोई ऐसी महिला है जिससे आपको शक्ति प्राप्त होती है या आपको अच्छा पॉजिटिव फील होता है, या आपकी वाइफ है या आपकी बहन हो सकती है, आपकी बेटी हो सकती है या आपके माँ हो सकती है, कोई भी, कोई आंट हो सकती है आपकी, तो उनके साथ उठना बैठना बातचीत करना अच्छा रहेगा। आप काफ़ी मतलब आप ना इमोशनल भी रहेंगे, थोड़े से भावुक रहेंगे, ये इसमें मैसेज आ रहा है। और अपने आप को एक बार देखिएगा ज़रूर कि आपके कैसे कर्मा है। शीशे में जाके जैसे हम लोग देखते हैं ना कि हम लोग ठीक ठाक दिख रहे हैं कि नहीं, एंजल्स मैसेज कर रहे हैं एक बार ये देखिएगा ज़रूर आपने क्या अच्छा किया है, क्या ख़राब किया है, क्या ख़राब चीज़ है उसको हटाना है, या जो अच्छी चीज़ें हैं life में उसको मेंटेन करके रखना है।
ये सब कुछ अपने अंदर की कमियों को भी देखिए, जो कमियाँ हैं वो और जो अच्छाइयाँ हैं वो भी, ये अच्छा रहेगा आप लोग के लिए। नेक्स्ट इससे मैसेज है, अपने आप पे खुद मास्टरी हासिल करना, ये एक अच्छी हैबिट दिख रही है। मतलब एक होता है ना कि व्यक्ति खुद अपने आप से नॉलेज प्राप्त करके, कहीं ना कहीं से ज्ञान प्राप्त करके खुद मास्टरी उसमें एक्सपर्टीज प्राप्त करता है। कभी-कभी उसको यूनिवर्स ही उसकी गुरु बन जाती है। ज़रूरी नहीं कि फिजिकली कोई आकर खड़ा होगा हमारे सामने कोई व्यक्ति तो वो आके ज्ञान बांटेगा आपको और आप वो आप उसको गुरु मान लेंगे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। यूनिवर्स भी गुरु है। कहीं ना कहीं से आपको कोई नॉलेज मिलेगी या कोई कुछ आपको कुछ बताना चाह रहा है तो उसको सुनिएगा ज़रूर। या यूनि कभी-कभी हम अपना पक्षियों से सीखते हैं कभी-कभी, या यूनिवर्स पेड़ पौधों से सीखते हैं हम कभी-कभी, वहाँ से हमें कभी-कभी इंट्यूशन आती है। या किसी हम अच्छे किसी डिवाइन एनर्जी को अगर हम देखते हैं तो भी हमको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, तो वहाँ से भी हमको अपनी सेल्फ मास्टरी कैसे करनी है वो भी हमें समझ में आता है। तो अगर कोई कोर्स करना चाह रहे हैं या कोई कुछ भी सीखना चाह रहे हैं ज़िंदगी में तो करिएगा ज़रूर। खुद अपने आप में देखिएगा क्या टैलेंट है आपके अंदर, उसको उभारिए, ये ज़रूरी है। और क्रिस्टल्स यूज़ कर सकते हैं आप। एंजल्स के लिए यहाँ पे मैसेज आ रहा है कि ब्लैक मून स्टोन होता है, मून स्टोन क्रिस्टल बेस्ट रहेगा आप लोग के लिए। आ, ये कहीं ना कहीं आ, आपके स्वाधिष्ठान चक्र से रिलेटेड होता है, जो कि रूट चक्र के जस्ट ऊपर वाला जो चक्र होता है, तो उसके लिए होता है। उससे क्या होगा कि जो हड्डियों की प्रॉब्लम है या कुछ ब्लड से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है तो वो ठीक होती है धीमे धीमे करके, धीमे धीमे करके healing करने से ठीक होती है। बा-, बाकी तो मेडिसिन आप लेंगे, जो भी आप मेडिसिन लेते होंगे तो वो सब अच्छा बना रहे, उसके लिए अभी से ही तैयार रहिए। टोपाज यूज़ कर सकते हैं अगर प्रोफेशनली, अगर अच्छा पाना चाहते हैं सब कुछ प्रोफेशनली, तो टोपाज क्रिस्टल होता है, अगर ले सकते हैं तो लीजिए। अदरवाइज़ मेडिटेशन के थ्रू भी सातों चक्रों को ठीक किया जाता है, ओम की आवाज़ सुनने से। या ये मैं कई बार बता चुकी हूँ क्योंकि अक्सर चक्र ही जो होते हैं वो ख़राब होते हैं, कहीं ना कहीं डिसबैलेंस हो जाता है या एनर्जी नहीं होती उसमें। तो वो एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए जो हमारे बीज मंत्र हैं सातों चक्रों के और जो कलर्स हैं वो अफेक्ट करते हैं उसको। अगर आप बैलेंस भी थोड़ा बहुत भी बैलेंस कर, कर लेते हैं रोज़ मेडिटेशन करके पाँच दस मिनट के लिए तो अच्छा रहता है। तो मुझे लगता है आपको उसमें क्लियर हो गया होगा कि एंजल्स क्या मैसेज करना चाह रहे हैं और अगला साल आपके लिए अच्छा है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें अभी से ही उपाय करना शुरू कर दीजिए तो साल भर अच्छा रहेगा। I think message is very very clear. So thank you so much, thank you so much.